मेरी हैसियत से ज़्यादा मेरी थाली में तूने परोसा है। मेरी हैसियत से ज़्यादा मेरी थाली में तूने परोसा है। तू लाख मुश्किलें भी दे दे मालिक, मुझे तुझ पर भरोसा है। तो साथियों, नमस्कार। आज हम फिर से अध्यात्म के ऊपर चर्चा करने वाले हैं। थोड़ा सा जो कल रह गया था, आशा करती हूँ कि कल वाला ये चर्चा का विषय आपको अच्छा लगा होगा। तो उसी को आगे बढ़ाते हुए, अध्यात्म जो है किसी धर्म या किसी संप्रदाय से नहीं जुड़ा है। हम कहें ये हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई या ये किसी संप्रदाय या धर्म से नहीं जुड़ा है। अपनी आत्मा को खोजने का तरीका है और ये हमें जीवन जीने की कला सिखाता है। अब बहुत अच्छा तरीका है, बहुत दिव्य तरीका है कि मनुष्य को हर कष्ट, हर चिंता, हर विपत्ति से अध्यात्म दूर करता है। कभी आपके मन में कोई परेशानी हो, कई बार ऐसा हो जाता है कि दो रास्ते हैं, हम क्या चुनें, या वैसे ही किसी और ज़िंदगी है, इतनी आसान तो नहीं है, तो कई बार ऐसा होता है कोई परिस्थिति ऐसी आ जाती है जिसमें हम परेशान हो जाते हैं। आप थोड़ी देर मौन रहकर और मेडिटेशन करके सोचिए तो आपको रास्ता ज़रूर मिल जाता है। तो इसीलिए ये खुशी देता है हमें। तनावग्रस्त अगर हम हैं तो हमें तनाव से मुक्त करता है। स्वामी विवेकानंद जी जो थे वो अध्यात्म के बारे में बहुत अच्छा बताते भी थे और जो जो लोग उनके संपर्क में आते थे उनको वो अध्यात्म की शिक्षा देते थे। और उनका ये मानना था कि कितनी भी कोशिश कर लें, हम परेशानियों से दूर नहीं जा सकते। हम जीवन में जीवन जीने आए हैं तो परेशानियां तो होंगी। हम पर ऐसा कोई अस्त्र शस्त्र नहीं है कि हम परेशानियों से दूर किसी कमरे में जाके बैठ जाएंगे तो परेशान बिल्कुल नहीं होंगे। लेकिन अध्यात्म हमें इतना मजबूत बना देता है कि उन परेशानियों का हमारे ऊपर कोई असर नहीं होता। तो हम ये कह सकते हैं कि हमारी आत्मा इतनी मजबूत हो जाती है, मन मस्तिष्क इतने मजबूत हो जाते हैं कि ये छोटी-छोटी चिंताएं या छोटी-छोटी जो विपत्तियां आती हैं जीवन में, वो हमारे ऊपर किसी भी तरह का कोई असर नहीं डालती। और ये ऐसा नहीं है कि आज से हमने ये शुरू किया, आज से हमने योग शुरू किया, आज से हमने मेडिटेशन शुरू किया और आज से ही हम बिल्कुल मजबूत बन गए।
ये एक लॉन्ग प्रोसेस है। धीरे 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 जैसे जैसे आप इसमें ढलते चले जाते हैं, आप अपने आप को पाएँगे कि आप मजबूत होकर खड़े होते हैं या आपके इरादे इतने मजबूत हो जाते हैं कि फिर आपको तनाव या चिंता नहीं होती है। अब कई लोग कहते हैं कि अध्यात्म कैसे करें, योग में बैठते हैं तो हमारा मन नहीं लगता है, हम मौन रह नहीं सकते हैं। जैसे ही हम योग में बैठते हैं मोबाइल की घंटी बज जाती है, हमें मोबाइल की याद आ जाती है, या जैसे ही हम आंखें बंद करते हैं हमारे सामने हमारे काम डेली के जो हैं वो घूमने लग जाते हैं। तो इसके लिए एकाग्र होना बहुत ज़रूरी है। और हमारे धर्म में नहीं, बहुत सारे धर्मों में ये बात है कि किस तरह से हम एकाग्रचित्त हो सकते हैं। आप ओम का जाप कीजिए। ओम की ध्वनि जो है वो इतनी पावरफुल है कि वो अगर आप सुबह सुबह ब्रह्म मुहूर्त में नहीं, छः बजे सात बजे तक अगर आप ओम का उच्चारण करते हैं, आप शुरू कीजिए पाँच सेकंड, दस सेकंड, थर्टी सेकंड तक आप आराम से ओम का उच्चारण कर सकते हैं। That depend upon your practice. तो ओम का उच्चारण या ओम की ध्वनि से हमारे तनाव दूर होते हैं और ये मैं खुद करती हूँ और मुझे पता है, बहुत अच्छा लगता है। एकदम से तो नहीं होता, कई बार तो एक मिनट का भी हो जाता है, ओम करते हुए आप एक मिनट तक भी कर सकते हैं। फिर हमारे यहाँ तो इतने सारे भगवान हैं, किसी का भी चालीसा पढ़ लीजिए, शिव चालीसा है, गीता है, रामायण है, उसके अलावा आप दुर्गा स्तुति है, शिव स्तुति है, राम स्तुति है, जो आपका मन करे। दो चौपाइयाँ ही पढ़ लो हनुमान चालीसा की, है ना। आज मंगलवार है, कोई दो चौपाइयाँ पढ़ लीजिए। जितना आपका मन करे थोड़े से शुरुआत कीजिए, पर शुरुआत ज़रूर कीजिए, क्योंकि हम चाहते हैं कि इस जीवन में जो भी परिस्थितियाँ आए उससे हम लड़ने को तैयार हों। लड़ने का मतलब यह है कि हम उनको दूर कर सकें। तो इसीलिए किसी भी तरह जिसमें आपका मन लगता है, और कुछ नहीं कर सकते तो आपके शौक तो कुछ होंगे। मान लो घर की सफाई का ही शौक है, मान लो गमले लगाने, पौधे लगाने का शौक है, क्यारी है, क्यारी बनाइए, आपको घर की सफाई का शौक है तो वो कीजिए, उसमें एकाग्रचित होते हुए महामंत्र का जाप करते रहो, चालीसा पढ़ते रहो, बहुत अच्छा लगता है। और ये सारी चीज़ें हमें भौतिक वस्तुओं से दूर रखती हैं और ध्यान हमारा नहीं भटकेगा। मत देखो मोबाइल, मोबाइल को 24 घंटे थोड़ी गले में डाल के बैठना होता है। आपने अपनी जो इन्फॉर्मेशन लेनी है वो लो और एक या दो घंटे अपने लिए निकालो, उसमें आप ये सारे काम कर सकते हो और अपने आप को तनाव से दूर रख सकते हो।
कई बार लोग कहते हैं कि ज्ञान और अध्यात्म एक ही चीज़ है, दोनों में फ़र्क है। ज्ञान हमें किताबों से मिलता है, किताबें पढ़ते हैं, बहुत सारी किताबें पढ़ते हैं, वैदिक साहित्य पढ़िए आप, बहुत सारी किताबें पढ़ते हैं हम, तो ज्ञान हमें हर तरह की बुक से मिलता है। ज्ञान का भंडार है हमारा मोबाइल, यूट्यूब पे चले जाओ, गूगल पे चले जाओ, तो ज्ञान तो हमें बहुत सारी चीज़ों से मिलता है, लेकिन अध्यात्म जो है वो हमें साधना से और योग से मिलता है। इसके लिए कोई किताब नहीं है कि हम पढ़ेंगे और अध्यात्म शुरू हो जाएगा। या आज मैं जैसे चर्चा कर रही हूँ तो बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे इससे क्या है, कोई फ़ायदा थोड़ी होता है। तो ये हमारे अंदर है, स्वयं के अंदर है अध्यात्म, आपने उसको बाहर निकालना है और उसके लिए आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत है, अभ्यास की ज़रूरत है। जितना आप अभ्यास करेंगे उतना ही अध्यात्म की तरफ आप अग्रसर होंगे। कोई इसमें खींच के नहीं ले जा सकता आपको। आपका मन करता है तो करो, आपका मन नहीं करता तो आप निस्वार्थ भाव से समाज की सेवा कीजिए। जो आपका मन करता है वो करिए, जिसमें आपको खुशी मिलती है वो करिए। ये आपके ऊपर है कि आप अपनी खुशी कहाँ ढूंढ सकते हो। इसीलिए मैंने कहा कि वो छोटी-छोटी चीज़ें जो हमें खुशी देती हैं उन्हें करो, और अगर हम खुश हैं यानी मन भी खुश है और हमारा दिमाग भी शांत है। अध्यात्म का सबसे बड़ा लाभ ही यही है। जैसे कई पूछते हैं कि हम योग में बैठते हैं, हम शांति पाठ करते हैं, हम मौन भी रखते हैं, इससे फ़ायदा क्या होगा? बहुत फ़ायदा होता है इससे। अध्यात्म से आपको मन की शांति मिलती है, आपका मानसिक संतुलन ठीक रहता है, और तो और जो दिल पे दबाव पड़ता है, आपके हार्ट पे जो स्ट्रेस पड़ता है उसको भी कम करता है। उसके अलावा सबसे बड़ी बात, हमारे अंदर पॉजिटिविटी आती है, सकारात्मक ऊर्जा आती है, हमारे सोचने की शक्ति बढ़ती है। और बच्चों के लिए तो इसीलिए अच्छा है, उनकी कंसंट्रेशन, ये जो दिमाग हमारा कंसंट्रेट नहीं कर पाता है, एक जगह से देखते हैं। मुझे कई बच्चे कहते थे जब पढ़ाती हूँ मैं, तो वो कहते हैं कि मैडम हम पढ़ते हैं, हमारा दिमाग किसी पिक्चर की स्टोरी में चला जाता है, या हमने अभी कोई यूट्यूब पे मूवी देख ली, या हमने कोई वैसे ही सीरियल आते हैं वो देख लिए, तो हमारा दिमाग भटक जाता है। तो दिमाग को कंसंट्रेट करने के लिए ही तो अध्यात्म है।
आप आध्यात्मिक बनिए, आप मौन रखिए, आप थोड़ी देर इन चीज़ों से दूर रहिए, किताबों में ध्यान लगाओ, कंसंट्रेशन अपने आप बढ़ जाती है। अब हम लिख रहे हैं क्वेश्चन, गीत बज रहे हैं, गाने बज रहे हैं मोबाइल पे, तो तुम्हारी कंसंट्रेशन नहीं बनेगी। तो कंसंट्रेशन बढ़ाने का भी सबसे अच्छा तरीका अध्यात्म है। आपको अध्यात्म शारीरिक, मानसिक, आत्मिक सभी तरह की संतुलन को बनाने के लिए ज़रूरी है और इसे करके देखिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। और प्रैक्टिस में लाओ, ये नहीं कि आज किया ठीक लगने लगा और फिर उसको आप ख़त्म कर दो। अध्यात्म जो है वो हमें ईश्वर से जोड़ता है। वो किसी ने कहा है ना कि अगर ऊपर वाले से हमारे संबंध मौजूद अच्छे हैं, मजबूत हैं, तो धरती वाले हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। तो उस ऊपर वाले से अपना संबंध मजबूत बनाओ। और जिस व्यक्ति के पास शक्ति का कोई मुकाबला नहीं है, जिस व्यक्ति के पास सहन शक्ति है वो तो सबसे ही मजबूत है। तो परमात्मा की तस्वीर को अपने अंदर, अपने मन में बिठाओ और वही आपके सारे काम पूरे करेगा। इन्हीं शब्दों के साथ मैं ये अध्यात्म वाली चर्चा यहीं समाप्त करती हूँ। आशा करती हूँ कि मेरी इन बातों का कुछ ना कुछ दो परसेंट, एक परसेंट अगर किसी पर असर होगा तो वो इसे अपने जीवन में ढालने की कोशिश करेंगे। ज़्यादा समय नहीं लगाना है, थोड़ा-थोड़ा समय दीजिए। जब आपको अच्छा लगे, कितनी सारी चीज़ें हैं जो भी अच्छी लगती हैं उसको करिए और आप अपने अंदर ज़रूर परिवर्तन पाएंगे। नमस्कार, धन्यवाद। और आप देखते रहिए, आप यूट्यूब चैनल देखते हैं तो उस पर भी ये वीडियो आती है, फेसबुक पे भी है। आप इसे देखिए, अपने कमेंट्स दीजिए, सब्सक्राइब ज़रूर करिए और हो सके तो एक या दो शेयर भी ज़रूर कीजिए ताकि बाकी लोग भी लाभान्वित हो सकें और मुझे भी मोटिवेशन मिल सके। नमस्कार।